हुकूमत का तो क्या रोना की वो एक आरजी शाय थी नहीं दुनिया के आईने मुसलम से कोई चारा मगर वो इल्म के मोती किताबे अपने आबा की जो देखें इनको यॉरप में तो दिल होता है उसी पारा इस सोशल मीडिया के दौर में हम अपने किताबों से इतनी दूर हो गए हैं कि हम हर जानकारी के लिए आज इंटरनेट की मदद ले रहे हैं और इंटरनेट को ही अपना गुरू बना चुके हैं ऐसे में इस बात पर गौर करना ज़रूरी हो गया है कि जानकारी हम जिससे ले रहे हैं उसमें कितने सच्चाई है आज यूट्यूब, फेस्बूक, इंस्टाग्राम, शॉर्ट, स्रिल्स हर जगा आपको दुनिया और दीनी तालियम फ्रैम करने का दावा करते लोग नजर आते हैं मगर इसके कितने positive और negative side effects है ये हम हर रोज देखते और सुनते भी आ रहे हैं ऐसे में इस मुद्य को उठाना काफी ज़रूरी हो गया है कि क्या इंटरनेट से ग्यान लेना चाहिए चाहिए वो दुनियावी हो या दीनी किसी भी मजभ या religion के कितना सही और कितना गलत है इंटरनेट से ग्यान लेना इसी को ध्यान में रखते हुए न्यूस 5 एम जमशितपूर की टीम ने तहरीके पैगाम जमशितपूर के founder और director हजरत सैफुदीन अजदक साब से इस मुद्दे पर बात की और बात की जानने की कोशिश की मैं न्यूस 5 एम जमशितपूर से महभू बालब आज हम आए हैं हज़र सैफुदीन अजदक साब के पास कुछ सवालों के साथ हज़र सैफुदीन अजदक साब तहरीके पैगाम इसलाम जमशितपूर के director and founder से है असलाम आलेकूल जैसे के आप जानते हैं कि यूटूब और सोसल मिडिया का दोर है पहले को जो दोर था जिसमें सोसल मिडिया और यूटूब का जमाने नी था तो लोग दिनी बात मज़भी बात बिसम ललाहिरुरहिमान और रौहीम सबसे पहले अब्तिदाई जवाने की हम बात करते हैं तो उस वक्त किसी के बारे में जब मालूम होता था कि ये फलाँ आले में दीन हैं फलाँ फ़की हैं फलाँ मुधिस हैं तो लोग बहुत लंबा लंबा सफर गिया करते थे और उसके बाद फिर उसे वो इल्म हासिल करके वापसाया करते थे उसके बाद जमाना तरकी किया अगरा उलमा की खसरत होई अब उलमा के सामने जानुए तलमुस तह करते थे मदारिस कायम होए बाद में अब शेयख अपनी मस्जिद में ही दर्सका हुआ करती थी और उसके बाद पिर किताबों के जरिया लोगोंने इल्म हासिल करना शुरू किया तो पिर वो मुलमा के साथ उन किताबों के जरिया जो है इल्म का सलसला आगे बढ़ने लगा जो है दिनी बाद जाया, जादात्र योट्टूबर, सोशल मीडिया और शॉर्टस वगर나 से भी सीखते हैं यह कितना ऑथिंटिक है अच्छा सवाल आपने किया है आज हाल क्या है, गूगल मास्टर के बास गये हैं Google को अपना teacher, अपना उस्ताज, अपना मुखली मॉर्शिप बना लिया है इस तरह की जो किताबें इस तरह की जो बातें मिलती है उनको पढ़तर के समस्तें को वो सीख लिया है या कोई भी बियान करने वाला बियान करता है याद रखें ये इन्म क्या है, इल्म की नूर है मुखली में अपने मुकद्दे में हदरते मशूर ताबई, जल्लु कद्र ताबई इमाम मुहमद बिन सीरीन रहमतुल्ह ताला ले का कौन नकल फर्माया है कि फर्माते हैं वो कि इन्ना हादल इल्मा दीन यानि ये इन्म जो है, क्या है, वो दीन है इसलिए तहकीद कर लिया करो कि तुम अपना दीन किस्से हासिल कर रहे हूं तो जाहिर है कि आप जब गूगल मास्टर के पास जाएंगे आप तो वहाँ तो कादियानियों ने भी, यहुदियों ने भी, मिलहिदी ने भी तहरीफ करके ना जाने कैसे कैसे चीज़ें डाल लगी है नकली पूरान, जाली पूरान तक वहाँ मौझूद है बिलकूई बिलकूई तो जाहिर है कि अच्छा बहुत से लोग यह समझ कहते हैं कि भई हम जो अच्छी चीज़े होंगी हम ले लेंगे और जो अच्छी चीज़े नहीं होंगी छोड़ देंगे सवाल ये पैदा उठता है कि आप के पास जब इल्म नहीं है तो आप पहचानेंगे कैसे कि सोना खरा कौन सा है और खोटा कौन सा है ये इल्म दीन है इसको हासिल करने के लिए जरूरी है कि हम जिससे इल्म हासिल कर रहे हैं उसके बारे में भी हम जाने है पुरी तरीके से अपने आपको सोशल मीडिया और इंटरनेट पर अपने आपको प्रतग्या ना कर लिया जाए बहुत एजी अपरोच है कि हमारे पास कुछ अगर हमको दीन या इसलामी मालूमात अगर हासिल करना हो तो लोग बहुत असानी से ये कर लेते हैं लेकिन हमें चाहते हैं कि आप मश्वरा दें कि किस तरह से दीनी मालूमात या मज़ेबी इसलामी तावारिक के बारे में लोग जाने हमने आज के दौर में फिल्म स्टार्स को किर्केटर्स को और दीगर लोगों को हमने अपना हीरोज बना लिया है असल हीरोज हमारी तारीखती किताबों में चुपे हुए हैं और उसके लिए जरूरी है कि हम किताबों का बताला करें और ठीक है यूटूब पर भी बहुत सारे अच्छे लोग काम कर रहे हैं अभी आप आए हैं मुच्छे सवालात अपनी किया आपका भी यूटूब चैनल है अलजदक ऑफिशियल तो जुम्ह की जो बेयानात होते हैं उजुम्ह के बेयान उसमें डाहम लोग अप्लोड करते हैं हम आपने तहरी पेगाम सलाम के हमारे एफबी चैनल पर हम अपनी तक्दीर वगरा जो है बच्चे डालते हैं हमारी टीम के तो मकस्द यही होता है कि ज्यादा से ज्यादा अच्छी बात लोगों तक पहुंस सके और लोग उससे फाइदा हासिल करें आज इंतहाई जरूरी है कि हम किताबों की तरफ लोटें यह देखें यह किताबें हैं लेबरीनिया हैं रखी ही है आज हाल यह हो गया है कि अच्छे लोग उलमा का भी एक तबका जो है हमारे आईमा का भी एक तबका है असोस के साथ कहना पड़ता है और दिगर फिल्ट्स में पढ़े लिखें लोगों का भी हाल है कि उनको भी पढ़ने का मौका नहीं है हमारा सहमाही रसाला एक निकलता है जाने शुहूद तीन महीने में एक बार हाल यह होता है कि लोग उसको लेने के लिए तैयार निया पढ़ने का मौका कहा है पढ़ने का वक्त कहा है कई पढ़े लिखे इमाम और आलिम ने का पाने का वक्त कहा है तो मुझे बलके तबी भी करने पड़ी कि जब आप जैसे लोग यह कहेंगे कि किताब पढ़ने का मौका कहा है तो आवाम किदर जाएगी तो मैं बस नौजवानों से और अपने नई नसल से ये कहना चाहता हूँ किताबों से अपना तालुक जरूर काइम करें और दीगर मस्तुफियात के साथ आपके मुताले के मेज़ पर कुछ किताबे जरूर होनी चाहिए हमारे बिचरने के वज़ा ये भी है और हमें दुनिया की खबर इसलिए भी नहीं है कि हम अपनी तारीख नहीं जानते किताबों से हमारा तालुक टूकता चला गया है वरना पहले तकरीबान हर घर में कुछ ना कुछ किताबे हुआ करे तो ये चुटी से लाबरी नहीं हो करते थी बेसक भेसक्ट लेकिन आज डादा जान चले गए बावा जान और्यक उँर्दू परणार्यमिं जानते हैक या किताबों से तालुक नहीं है तो किताबें वो दीबाख खोरदा हो रही हैं, बरबाद हो रही हैं, खत्म हो रही हैं तो इस जनरेशन तक जो है, वो किताबों के मुताला का शौक वैदा करना ये बहुत जरूरी है मैं नौजवानों से यह कहूंगा किताबों से अबना तालुक काइन करें से बहुत सारी जानकारी हासिल दी और ये बात भी सच है, ठीक है, यूटूब सोचल मीडिया के दौर है, हमारी मजबूरी है, नेरे नसल की मजबूरी है ये बात उन्हें बहुत अच्छी कहा, कि बेक गूरुन जानना बहुत जरूरी है, ठीक है यह आपके स्राउंडिंग आसपास समाच का एक बहुत बड़े आलिम है रहनुमा है हमारे ठीक है आप इनका भी यूटूब चैनल देख सकते हैं यूटूब के जरिये भी हम छोट छोटी है बहुत कीम्ती मालूमात हासिल कर सकते हैं इसरी के साथ मैं मैं बहुत बाला विच्टनेश 5M जमशित पूर से